ओके, जल्दी से जल्दी फीस पे करो। चलो, एक दो दिन में जिन्होंने फीस पे नहीं किया उन सबके लिए Lectures क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा, याद रखो। एक दो दिन में ही अभी हो जाएगा वो, ठीक है। चलो, तुम्हें लगेगा मैं बहुत दिन से ऐसा ही बोल रहा हूँ, अभी भी ऐसा ही बोल रहा होगा, तो नहीं, चालू है प्रोसेस, थोड़ा टाइम लग रहा है, प्रोसेस चालू है, थोड़ा टाइम लग रहा है। वो उसमें ईमेल आईडी ऐड करने का है और जो ईमेल आईडी ऐड है उससे ही तुम लोगों को वीडियो दिख सकता है, बाकी लोगों को वीडियो नहीं दिखेगा, ठीक है। एक दो दिन में हो जाएगा। तो जिन्होंने फीस पे नहीं किया फटाफट पे करो। चलो, और जिनको फीस पे ही नहीं करना है वो लेक्चर देखना बंद करो। जिनको फीस पे ही नहीं करना, जब तक फोकट मिलता है तब तक देखने का, ऐसा तुम्हारा अगर प्लानिंग है तो बंद करो, एक दो दिन में एनीवेज बंद होने वाला है, ठीक है। चलो, तो क्या करना है, फ्लूइड मैकेनिक्स चल रहा है। फ्लूइड मैकेनिक्स में क्या-क्या इंपॉर्टेंट हुआ है देखो, फ्लूइड मैकेनिक्स में क्या-क्या इंपॉर्टेंट हुआ है। फर्स्ट इंपॉर्टेंट हुआ है प्रेशर। फर्स्ट क्या हुआ है, प्रेशर। तो प्रेशर कैसा कैलकुलेट करने का, इनसाइड लिक्विड या फिर इनसाइड गैस, दोनों जगह पे हम लोग ऐसा कैलकुलेट कर सकते हैं। तो प्रेशर कैसा कैलकुलेट करना है, pressure is P naught, pressure is equal to P naught plus rho G H. P naught मतलब atmospheric pressure plus rho G H मतलब लिक्विड के अंदर जितना हाइट है वो एच, लिक्विड का डेंसिटी रो और G acceleration due to gravity. तो P naught plus rho G H ये रहता है प्रेशर इनसाइड द लिक्विड, ठीक है। ये same formula rho G H formula, same formula gas के लिए भी चलता है, ठीक है। तो देन क्या हुआ, डेंसिटी। तो डेंसिटी क्या होता है, तो डेंसिटी मास अपॉन वॉल्यूम होता है, उसका और इससे ज्यादा कुछ इंपॉर्टेंस है नहीं, इतना फॉर्मूला पता है तो बस हो जाएगा। देन पास्कल क्या बोलता है, पास्कल बोलता है inside liquid pressure is same. Pascal, Pascal बोलता है inside liquid pressure is same everywhere, but if gravity is present then at same level same pressure. लेकिन रियल लाइफ में क्या रहता है, ग्रेविटी प्रेजेंट है, therefore at same level same pressure. हर एक जगह पे प्रेशर सेम नहीं रहता, हर एक जगह पे प्रेशर सेम रहने के लिए gravity should be absent, gravity है इसलिए सेम लेवल पे सेम प्रेशर। देन उसके बाद क्या हुआ, आर्किमिडीज। आर्किमिडीज क्या बोलता है, inside the, uh, liquid object loses its weight. Inside liquid object loses its weight. तो इनसाइड लिक्विड वेट कितना होता है, V वॉल्यूम रो जी, ये है उसका एक्चुअल वेट, माइनस कितना कम होता है, V inside liquid volume inside liquid into sigma density of liquid into G, V sigma G.
V sigma G, ठीक है, V in into sigma into G. तो उसके बाद हो गया रिलेटिव डेंसिटी, फिर फ्लोटेशन हो गया, फिर हो गया फ्लोज का टाइप्स डिफरेंट डिफरेंट। तो क्रिटिकल वेलोसिटी से ऊपर है तो टर्बुलेंट फ्लो है, क्रिटिकल से नीचे है तो क्या है, लैमिनार फ्लो है। रेनॉल्ड्स नंबर निकालने का फॉर्मूला हो गया, Reynolds number one zero zero से वन थाउजेंड है। देन स्ट्रीमलाइन फ्लो है one thousand to two thousand, change हो रहा है, ट्रांजिशन हो रहा है, और टू थाउजेंड के आगे है तो क्या है वो टर्बुलेंट फ्लो है। देन उसके बाद क्या हुआ है, उसके बाद हुआ है कंटिन्यूटी का equation, A one area one into V one is equal to A two area two into वहां का velocity V two. Then, uh, Bernoulli equation हुआ है। बर्नौली इक्वेशन क्या हुआ है, बर्नौली इक्वेशन क्या है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के रिगार्डिंग है। बर्नौली इक्वेशन क्या है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के रिगार्डिंग है। तो energy per unit volume, energy per unit volume के लिए फॉर्मूला क्या रहता है, P naught plus rho g H plus half rho V square. ये क्या रहता है, हर एक पॉइंट के लिए ये कांस्टेंट रहता है, हर एक पॉइंट के लिए जीरो नहीं रहता, सॉरी, हर एक पॉइंट के लिए क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। तो ये है प्रेशर एनर्जी, लिक्विड को प्रेशराइज करने के लिए कितना एनर्जी लगता है। ये है हाइट, लिक्विड को पर्टिकुलर हाइट पे ले जाने के लिए कितना एनर्जी लगता है। और यह है वेलोसिटी, लिक्विड को पर्टिकुलर वेलोसिटी देने के लिए कितना एनर्जी लगता है। Kinetic energy, potential energy and pressure energy, सबका एडिशन क्या चाहिए, कांस्टेंट चाहिए। तो ब-, इसको रो से डिवाइड किया तो क्या होता है, energy per unit mass, this is energy per unit volume. After dividing by rho it becomes energy per unit mass, and after dividing by rho as well as g, after dividing by rho as well as g, तो ये क्या होता है, pressure head, gravitational head and velocity head, ऐसा उनको हम लोग बोलते हैं, रो एंड जी दोनों से डिवाइड करने का, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्या है, एप्लीकेशन ऑफ बर्नौली में क्या क्या देखा है। दो बसेस या फिर दो बोट्स अगर पैरेलली जा रहा है, दो बसेस या फिर दो बोट्स अगर पैरेलली जा रहा है, उनके बीच में कम डिस्टेंस है, तो वो दोनों एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट होता है because of Bernoulli. Then plane को ब्लेड्स लगाया रहता है, प्लेन को क्या है, टरबाइन से, तो टरबाइन प्लेन को ऊपर नहीं उठाता, प्लेन को, एरोप्लेन को टरबाइन ऊपर नहीं उठाता, टरबाइन बस आगे लेके जाता है। लेकिन जैसे प्लेन का स्पीड बढ़ता है वो अपने आप ऊपर उठता है, जैसे जैसे प्लेन का, एरोप्लेन का स्पीड बढ़ता है वो अपने आप ऊपर उठता है। Why? Because of again Bernoulli equation. Then उसके बाद एटोमाइजर देखा है, फिर स्टॉर्म जब चलता है तब रूफ ब्लो होता है, वो भी देखा है। और उसके बाद नेक्स्ट है मैग्नस इफेक्ट। नेक्स्ट क्या है, मैग्नस इफेक्ट।
चलो नेक्स्ट लिखो, मैग्नस इफेक्ट। नेक्स्ट क्या है? Magnus effect. अब बॉल, बॉल स्विंग क्यों होता है? स्पिन नहीं, स्पिन अलग। बॉल क्रिकेट में बॉल एक तो स्विंग होता है और एक तो स्पिन होता है। जो फास्टर है उसका स्विंग होता है और जो स्पिनर है उसका स्पिन होता है। तो यहाँ पर हम लोग स्पिन नहीं देखने वाले, हवा के हवा में ही बॉल क्या होता है? टर्न होता है। स्पिन में क्या होता है? जब स्पिनर बॉल डालता है तब हवा में बॉल टर्न नहीं होता, वो ग्राउंड पे लगने के बाद उसका पाथ चेंज करता है। स्पिनर का कैसा होता है? बॉल आता है, आता है, आता है, ऐसा है, ऐसा ग्राउंड पे, ग्राउंड से जब बाउंस करता है, ग्राउंड से जब बाउंस करता है तब उसका डायरेक्शन इधर या फिर इधर होता है, डिपेंडिंग अपॉन कैसा स्पिन दिया है, समझ रहा है? लेकिन ये मैग्नस इफेक्ट में क्या होता है? स्विंग में आउट स्विंगर, इन स्विंगर, ऐसा बॉल डालते हैं ना, आउट स्विंगर मतलब ऑफ साइड जाता है, पता नहीं मुझे अभी क्या क्रिकेट मुझे कुछ समझता नहीं। ऑफ स्विंगर मतलब ऑन, आउट स्विंगर मतलब ऑफ साइड जाता है, इन स्विंगर मतलब लेग साइड जाता है, कुछ कुछ रहता है। तो स्विंग में क्या होता है, एयर में ही बॉल का पाथ चेंज होता है, हवा में ही, उसको ग्राउंड पे गिरने का जरूरत नहीं। स्पिनर के लिए क्या चाहिए, बॉल ग्राउंड पे जब गिरता है तब डायरेक्शन ऐसा चेंज करता है। ऐसा बॉल आता है सीधा ग्राउंड पे गिरता है फिर इधर जाता है, ऐसा बॉल आता है सीधा ग्राउंड पे गिरता है फिर इधर जाता है। स्विंग में जरूरत नहीं, स्विंग में बॉल हवा में ऐसा डाला है लेकिन ऐसा नहीं था, ऐसा होता है और ऐसा अपने आप डायरेक्शन चेंज करता है। तो स्विंग कैसा होता है, तो देखो स्विंग कैसा होता है। तो ये बॉल है, क्रिकेट का बॉल है, ये बॉल है, ठीक है, और इसको ऐसा स्पीड दिया है, इस डायरेक्शन में स्पीड दिया है। ये स्विंग का नहीं बता रहा हूं, स्विंग इसके बाद बताता हूं, पहले ये बताता हूं इसको क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं, इसको क्या बोलते हैं पता नहीं। देखो आ, इसको क्या बोलते हैं अभी देखो तुम लोगों को पता है। तो क्या होता है इसमें, बॉल ऐसा डाला है, आगे बॉल डाला है without any rotational velocity, ball को कोई भी रोटेशनल वेलोसिटी नहीं है, बॉल को कोई भी रोटेशनल वेलोसिटी नहीं है, और बॉल इधर से थ्रो किया, बॉल बॉलर ने इधर से ऐसा पस्कन थ्रो किया, तो बॉल ऐसा आएगा, ऐसा बॉल आएगा, इधर से बाउंस मारेगा और फिर आगे चला जाएगा, ठीक है। तो अभी बैट्समैन को क्या लग रहा है, अगर ऐसा बॉल आ रहा है तो बैट्समैन को जजमेंट रहता है, बहुत दिन से प्लेइंग करते रहता है तो उनको जजमेंट रहता है कि अभी बॉल इतना स्पीड से आया है, ऐसा डाला है तो बॉल यहाँ तक आएगा वहां तक आएगा, उसका जजमेंट रहता है। तो अभी यहाँ पे जो बैट्समैन है उसको जजमेंट है कि बॉल इधर गिरने वाला है, लेकिन बॉलर ने क्या किया है, बॉलर ने सीधा बॉल नहीं डाला, बॉलर ने सीधा बॉल नहीं डाला, बॉलर ने उसको क्या दिया है, स्पिन दिया है।
बॉलर ने बॉल को क्या दिया है? रोटेशनल वेलोसिटी दिया है। तो बॉल ऐसा रोटेट हो रहा है, बॉल ऐसा रोटेट हो रहा है। तो बॉलिंग डालते वक्त वो सीम रहता है, सीम पे पकड़ा तो ऐसा स्विंग होता है, ऐसा पकड़ा वैसा पकड़ा, कुछ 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 रहता है उसमें। वो मतलब इस हिसाब से डालना है तो उधर सीम के बाजू में इधर पकड़ना है, उधर पकड़ना है, कुछ कुछ रहता है। उसके हिसाब से वो टर्न मिलता है बॉल को, ऐसा रोटेशनल वेलोसिटी मिलता है और उसका पाथ चेंज होता है। तो अभी क्या किया बॉलर ने, इसको ऐसा स्पिन दिया है, इसको टॉप स्पिन भी बोलते हैं, इसको ऐसा स्पिन दिया है, इसको ऐसा स्पिन दिया है, ठीक है। अब क्या होता है देखो, अभी नॉर्मली बॉल बॉल इधर गिरने वाला था, अभी नॉर्मली बॉल क्या इधर गिरने वाला था, लेकिन अब क्या होता है देखो, तो अभी क्या हो रहा है, इधर से भी बॉल आगे जा रहा है, तो उसका मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि एयर पीछे जा रहा है, समझ रहा है। बॉल का रोटेशनल वेलोसिटी कितना है, ओमेगा है। बॉल का रोटेशनल वेलोसिटी है ओमेगा। बॉल आगे जा रहा है, उसका मतलब क्या है, बॉल आगे जा रहा है उसका मतलब क्या है, एयर पीछे जा रहा है। तो हम लोग कंसिडर करेंगे कि बॉल स्टेशनरी है और and air is going in backward direction, relatively बोल सकते हैं। बॉल आगे जा रहा है मतलब रिलेटिवली बॉल अगर स्टेशनरी है तो एयर पीछे जा रहा है, तो air is going in backward direction, ठीक है। अगर बॉल को स्पिन नहीं है तो ऊपर वाला एयर का स्पीड और नीचे वाली एयर का स्पीड सेम है। If ball has no spin, no rotational velocity, then these two velocities are same. But ball को तो रोटेशनल वेलोसिटी है, बॉल तो ऐसा ऐसा घूम रहा है, गोल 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 घूम रहा है, तो क्या करेगा बॉल जब इधर घूमेगा, बॉल जब इधर घूमेगा ऐसा गोल गोल, तो इधर वाली एयर मॉलिक्यूल्स का स्पीड क्या करेगा, वो लेस स्पीड करेगा क्या मोर स्पीड करेगा? चलो बोलो मुझे। ऊपर वाला जो एयर मॉलिक्यूल है, अभी बॉल ऐसा घूम रहा है, बॉल ऐसा घूम रहा है, बॉल और एयर के बीच में फ्रिक्शन तो चल रहा है, बॉल ऐसा घूम रहा है और बॉल और एयर के बीच में फ्रिक्शन चल रहा है, तो ऐसा घूम रहा है तो इधर वाली जो एयर पीछे जा रही है उसका स्पीड क्या करेगा, लेस क्या मोर करेगा? वेरी गुड, लेस करेगा। क्या करेगा? लेस करेगा, वेरी गुड। तो ये ऐसा गोल गोल घूम रहा है, ये ऐसा ऐसा गोल गोल घूम रहा है और एयर इधर जा रहा है, तो इधर वाला जो मॉलिक्यूल जा रहा है एयर का, बॉल ऐसा घूम रहा है तो इस इसको क्या बोलेगा, बॉल ऐसा घूम रहा है तो इस एयर मॉलिक्यूल को भी उधर पुश करने का ट्राई करेगा। बॉल ऐसा घूम रहा है तो इस एयर मॉलिक्यूल को भी उधर पुश करने का ट्राई करेगा। तो इधर वेलोसिटी है एयर का, मेन वेलोसिटी इधर है, तो ये रोटेशनल क्या करता है, रोटेशनल मोशन बॉल का क्या करता है, ये वाला एयर का वेलोसिटी थोड़ा कम करता है, तो इधर का वेलोसिटी क्या होता है, लेस। वेलोसिटी लेस मतलब प्रेशर मोर। वेलोसिटी लेस मतलब ऊपर का प्रेशर क्या हो जाएगा? मोर हो जाएगा। और नीचे क्या हो जाएगा? देखो नीचे पहले से ही एयर पीछे आ रहा है, बॉल आगे जा रहा है, उसका मतलब रिलेटिवली एयर पीछे आ रहा है। अगर बॉल ऐसा घूम रहा है, ऐसा घूम रहा है तो इधर ऐसा जा रहा है, ऐसा जा रहा है तो इधर के एयर मॉलिक्यूल्स को इधर पुश करेगा। बॉल ऐसा घूम रहा है तो ball will push air molecules in this direction. तो यहाँ पे वेलोसिटी क्या होता है? At the bottom of the ball velocity increases. तो प्रेशर इंक्रीजेस या फिर मोर लिखो, तो प्रेशर क्या बनता है? लेस। तो नीचे pressure at the bottom of the ball pressure is less and at the top of the ball pressure is more. So more pressure, less pressure. So more pressure will press ball in downward direction. This pressure is more, this will press ball in downward direction. तो बॉल इधर नहीं गिरेगा, गिरेगा। तो ज्यादा प्रेशर है तो बॉल पहले ही नीचे आ जाएगा। ज्यादा प्रेशर है तो बॉल क्या हो जाएगा? पहले ही नीचे आ जाएगा। तो पहले नीचे आ जाएगा तो बैट्समैन का जजमेंट गलत हो जाएगा। बैट्समैन को क्या लग रहा है कि बॉल इधर गिरेगा, लेकिन एक्चुअली बॉल इधर गिरेगा। बैट्समैन को क्या लगेगा, बॉल ऐसा आ रहा है तो बैट्समैन को लगेगा बॉल इधर गिर रहा है, लेकिन बॉलर ने टॉप स्पिन दिया है, टॉप स्पिन दिया है इसलिए प्रेशर मोर है, तो प्रेशर इसको नीचे दबाएगा, बॉल इधर गिरेगा। तो जजमेंट गलत हो गया, बॉल थोड़ा लेट आएगा, बैट पे क्या हो जाएगा, बॉल थोड़ा लेट आएगा। तो बॉल लेट आएगा तो, अ, क्योंकि बाउंस के बाद स्पीड थोड़ा कम होता है, बॉल लेट आएगा तो शायद कैच वगैरह जा सकता है, कुछ लफड़ा हो सकता है, ठीक है, ऐसा है। चलो और क्या है, ये सब, अ, एक्सप्लेनेशन है एररलेस में, ये सब एक्सप्लेनेशन है। आगे का देखते हैं। नेक्स्ट है अभी स्विंग देखते हैं। स्विंग, अभी स्विंग में देखो क्या होता है। स्विंग में अभी बॉल अभी उस रूम में है, तुमको इसका ही दिखाता हूँ। देखो स्विंग में देखो अभी बॉल ये ऐसा आने आ रहा है, ऐसा आ रहा है, ठीक है। बॉल कैसा है, तुम लोग बैट्समैन हो, मैं बॉलर हूँ समझो, तो बॉल ऐसा आ रहा है, ओके। बॉलिंग विलिंग मुझे मेरे को कुछ आता नहीं वैसे, ऐसे बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। तो क्या है, ये बॉल ऐसा आ रहा है, ऐसा आ रहा है, तो समझो ये ऐसा गोल घूम रहा है, ऐसा गोल घूम रहा है। स्विंग में क्या होता है, टॉप स्पिन में अभी जो बोला उसमें टॉप स्पिन में बॉल आगे आ रहा है और ऐसा गोल गोल घूम रहा है, समझा है ना। अभी बॉल है क्या, दो मिनट रुको, बॉल लेके आता हूँ बच्चे का, तो तुमको अच्छा अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा थोड़ा।
थोड़ा छोटा है थोड़ा। चलो तो कैसा होता है देखो, देखो कैसा होता है। चलो तो क्या है, बॉल इधर से आ रहा है, बॉल इधर से ऐसा आ रहा है, बॉल इधर से ऐसा आगे आ रहा है, तो ये रहता है टॉप स्पिन। ऐसा अगर स्पिन किया, ऐसा अगर स्पिन किया तो जहाँ पर बॉल ऐसा अगर स्पिन किया तो जहाँ पर बॉल गिरने वाला है उसके आगे ही गिरेगा। अगर टॉप स्पिन किया, टॉप स्पिन, तो जहाँ पे बॉल गिरने वाला है उसके पहले ही गिरेगा, ठीक है। तो ये है, ये ऊपर से ऐसा गोल स्पिन, यहाँ पे जो हुआ, स्विंग के लिए क्या करना पड़ता है, ऐसा गोल घूमना पड़ता है स्विंग के लिए। इसके अबाउट ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, इसके अबाउट गोल घूमना पड़ता है ऐसा, समझ रहे ना, ये हॉरिजॉन्टली गोल घूम रहा है। ये होता है स्विंग के लिए, ये भी होता है स्विंग के लिए, हॉरिजॉन्टली इधर घूम रहा है या हॉरिजॉन्टली इधर घूम रहा है, स्विंग होता है। वर्टिकली घूम रहा है ऐसा ऐसा, ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट घूम रहा है तो टॉप स्पिन होता है। ऐसा क्या तो अलग होता है, ऐसा क्या तो टॉप स्पिन, ठीक है। तो अगर बॉल अभी ऐसा घूम रहा है, बॉल आगे अभी ऐसा घूम रहा है, गोल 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 और आगे आ रहा है, बॉल अभी कैसा घूम रहा है, गोल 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 घूम रहा है और ऐसा आगे आ रहा है, ठीक है। तो ऐसा घूम रहा है, ऐसा घूम रहा है, तो इधर वाला जो एयर का, इधर वाला आगे जा रहा है ना बॉल, तो एयर पीछे आ रहा है, ball is going in forward direction, ball is going in forward direction, तो air is going in backward direction. तो एयर ऑलरेडी इधर भी बैकवर्ड आ रहा है, इधर भी एयर बैकवर्ड आ रहा है, एयर इधर भी बैकवर्ड आ रहा है, इधर भी बैकवर्ड आ रहा है, दोनों जगह पे एयर का स्पीड सेम है। If ball is not spinning, if ball is not spinning, ball is going in straight direction, then on both sides velocity of air is same. But ball अभी स्पिन हो रहा है, बॉल स्पिन हो रहा है, तो यहाँ पे वेलोसिटी बोलो लेस है क्या मोर है, बॉल ऐसा स्पिन हो रहा है, ये एयर पीछे आ रहा है, बॉल आगे जा रहा है, एयर पीछे आ रही है, तो यहाँ पे वेलोसिटी बोलो क्या रहेगा, बॉल ऐसा घूम रहा है, ऐसा ऐसा ऐसा, इधर से ऐसा घूम रहा है बॉल, समझ रहे हैं ना, तो यहाँ पे स्पीड क्या रहेगा, यहाँ पे स्पीड रहेगा लेस, यहाँ पे स्पीड क्या रहेगा लेस। एयर पीछे जा रहा है और ये देखो कैसा, ये देखो इधर ऐसा घूम रहा है ना, ऐसा घूम रहा है, तो इधर वाले मॉलिक्यूल को इधर पुश करेगा और एयर पीछे जा रहा है, तो यहाँ पे वेलोसिटी, इस साइड में वेलोसिटी लेस तो प्रेशर मोर, इस साइड वेलोसिटी लेस है तो प्रेशर मोर। इस साइड क्या है, इस साइड देखो वेलोसिटी, अ, एयर ऑलरेडी पीछे आ रहा है, एयर ऑलरेडी पीछे आ रहा है, तो ये भी गोल घूम रहा है, ये भी गोल घूम रहा है, तो ये भी पीछे पुश कर रहा है, तो यहाँ पे velocity is more, here velocity is less. Less velocity means more pressure, less velocity means more pressure, more velocity means less pressure. Less pressure है, मोर प्रेशर है, तो यहाँ पे प्रेशर मोर है तो बॉल इधर जाएगा, यहाँ पे प्रेशर मोर है तो बॉल इधर जाएगा। तो स्विंग करते वक्त ऐसा आना चाहिए नॉर्मली बॉल, अगर स्पिन नहीं है, बॉल को स्पिन नहीं दिया तो नॉर्मली ऐसा बॉल आना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं आता। बॉल कैसा आता है, ऐसा जाता है, समझ रहे ना, क्योंकि इधर प्रेशर ज्यादा है, इधर प्रेशर ज्यादा है तो बॉल ऐसा जाता है, समझ रहे हैं, ठीक है, ओके। और इधर ये हो गया शायद ऑफ स्विंग होता है, अभी मुझे पता नहीं कौन सा, ये ऑफ साइड जाएगा ना, ऑफ स्विंग, आउट स्विंग होता है, आउट स्विंग। और ऐसा किया, ऐसा ऐसा गोल घूम रहा है, ऐसा गोल घूम रहा है, ऐसा गोल घूम रहा है, इधर ऐसा ऐसा, समझ रहे हैं ना, ऐसा अगर गोल घूम रहा है तो ये हो जाएगा इन स्विंग, ये हो जाएगा इन स्विंग, ठीक है, सही बोल रहा हूँ क्या, इन स्विंग आउट स्विंग, क्या तुम लोगों को भी पता नहीं है? ऑफ साइड को जाता है तो ऑफ स्विंग, और लेग को आता है तो लेग साइड को जाता है तो इन स्विंग, ऐसे रहता है क्या? जितना मेरा लिमिटेड नॉलेज है क्रिकेट का उसके हिसाब से मुझे ऐसा ही लगता है। चलो तुम लोगों को भी पता नहीं, ऐसा लग रहा है, ठीक है, छोड़ो, टेंशन मत लो। कोहली को बच्चा होने वाला है सुना मैंने, तुम लोगों को पता चला क्या? अभी क्रिकेट का बात चल रहा है इसलिए याद आया मुझे, कोहली को बच्चा होने वाला है, कोहली को अनुष्का को बच्चा होने वाला है, ऐसा पता चला मुझे। हाँ क्या? हाँ वो ब-, बराबर वो दे-, पता रहता है तुम लोगों को, ठीक है। चलो आगे, नेक्स्ट क्या है, वेंचुरी मीटर। चलो चलो नेक्स्ट लिखो क्या है, वेंचुरी मीटर।
तो लिखो V E N T U R I, V E N T U R I. Venturimeter का काम क्या है? वेंचुरीमीटर का काम क्या है? To measure flow of liquid. Venturimeter का काम क्या है? To measure flow of liquid, to measure flow of liquid, to measure flow of liquid. Venturimeter का काम क्या है? To measure flow of liquid. ये जो मैग्नस इफेक्ट है हर एक जगह पे यूज होता है, जहां जहां पे बॉल का गेम है, जहां जहां पे बॉल का गेम है वहां वहां पे यूज होता है। फुटबॉल में यूज होता है। फुटबॉल में तुम लोग देखोगे तो वो इधर किक मारता है, इधर ऐसा बॉल जाता है, फिर ऐसा गोल घूम के इधर आता है गोल पोस्ट में। अगर स्क्रीन गोल पोस्ट है और इधर इधर शूट किया है, बॉल को इधर शूट करता है तो बॉल इधर जाता है गोल गोल गोल, फिर बाद में ऐसा गोल पोस्ट में जाता है। इतना बड़ा टर्न मारता है, एयर, एयर में बॉल टर्न मारता है। अ, ये टेबल टेनिस में होता है, टेबल टेनिस में, टेबल टेनिस में भी, हाँ टेबल टेनिस में टॉप स्पिन जो बताया वो, अ, क-, मतलब उस, वो थोड़ा मुझे अच्छा आता है, टेबल टेनिस मुझे खेलना आता है, तो क्रिकेट वगैरह कुछ पता नहीं, तो मतलब कॉलेज के टाइम पे खेलता था, अभी किधर टेबल है कुछ नहीं अभी। तो टेबल टेनिस में एक टॉप स्पिन करते, तो ऐसा अगर बैट से ऐसा किया, बॉल इधर आ रहा है, बॉल इधर आ रहा है, ऐसा किया बैट से, तो ऐसा ऐसा बॉल घूमते हुए जाता है, ऐसा ऐसा बॉल घूमते हुए जाता है। तो उसका दो इफेक्ट होता है, बॉल ऐसा ऐसा घूमता है तो क्या होता है, एक तो पहले गिरता है, जहां पे गिरना चाहिए उससे पहले गिरता है, ऐसा अगर बॉल टॉप स्पिन दिया है तो पहले गिरता है, और गिरने के बाद फास्ट जाता है, और गिरने के बाद क्या होता है, उसको आगे का स्पीड है ना, आगे का ऐसा स्पीड है, तो गिरने के बाद एकदम ऐसा फास्ट जाता है, तो प्लेयर आगे वाले प्लेयर को क्या समझता नहीं, एक तो बॉल, अ, पीछे रहता है और एकदम जब, अ, ग्राउंड पे गिरता है तब एकदम फास्ट बनता है, क्योंकि उसको स्पिन है, तो वो स्पिन क्या हो जाता है, लीनियर वेलोसिटी में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, चलो, तो हर एक जो भी बॉल का गेम है, टेनिस है, लॉन टेनिस है, टेबल टेनिस है, फुटबॉल, क्रिकेट, हर एक केस में, हर एक केस में ये मैग्नस इफेक्ट यूज होता है। ठीक है, चलो देन नेक्स्ट क्या है, वेंचुरीमीटर। वेंचुरीमीटर का काम क्या है, किसके लिए यूज होता है? Venturimeter is used for, venturimeter is used for क्या, measurement of volume flow of liquid, measurement of volume flow of liquid. ठीक है, तो अभी कैसा वॉल्यूम फ्लो मेजर करना है, लिक्विड पाइप में से कितना जा रहा है, पाइप में से लिक्विड का फ्लो रेट कितना है, तो कैसा फाइंड आउट करने का, एकदम सिंपल, अ, मशीन रहता है, सिंपल इंस्ट्रूमेंट रहता है। तो क्या रहता है वेंचुरीमीटर, देखो ऐसा रहता है, एक ऐसा सीधा पाइप है, सीधा पाइप है, और क्या करना है, तुमको लगा कि अभी इस पाइप में वाटर का फ्लो रेट कितना है वो मेजर करना है। ये पाइप है तो पाइप के अंदर वाटर का फ्लो कितना है वो मेजर करना है, ठीक है। तो इसके ऊपर एक इक्विपमेंट लगाते हैं, उसको बोलते हैं वेंचुरीमीटर। इसके ऊपर क्या है, एक इक्विपमेंट लगाते हैं। तो इधर से इतना पाइप तोड़ते हैं, इतना पाइप तोड़ते हैं और यहाँ पे वेंचुरीमीटर लगाते हैं। तो वेंचुरीमीटर इधर फिट होता है, इधर भी फिट होता है। तो ये लेकिन इधर से क्या होता है उसका, यहाँ पे एरिया कम होता है और बाद में वापस से एरिया बढ़ता है। तो जो ओरिजिनल पाइप है उसको इधर फिट किया, इधर फिट किया, ये बीच वाला पार्ट क्या है, वेंचुरीमीटर है। बीच वाला पार्ट क्या है, वेंचुरीमीटर है, ठीक है। अब यहाँ पे एक प्रेशर का मेजरमेंट लेते हैं, इधर एक प्रेशर मेजरमेंट लेते हैं, या फिर ऐसा लिक्विड का कॉलम भी छोड़ते हैं। प्रेशर मेजरमेंट के लिए इलेक्ट्रॉनिक प्रेशर गॉज यूज किया तो भी चलता है। प्रेशर मेजरमेंट के लिए यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक प्रेशर मेजरमेंट का इंस्ट्रूमेंट पुट किया तो भी चलता है, या फिर ऐसा ओपन पाइप छोड़ने का तो इसका लिक्विड का कॉलम देख के भी प्रेशर पता चलता है। तो यहाँ पर भी एक ओपन पाइप रहता है और इधर एक ओपन पाइप रहता है ऐसा, तो लिक्विड इधर ऐसा फ्लो हो रहा है, ठीक है, ओके। तो इसको मैं बोलता हूं ए पॉइंट, इधर वाला इसको मैं बोलता हूं बी पॉइंट। तो वेलोसिटी लिक्विड का कहां पे मोर है, velocity of liquid is more at which point, A और बी? बोलो, velocity of liquid is more at which point? इधर से जितना लिक्विड आ रहा है उतना आगे तो जाएगा, तो वेलोसिटी लिक्विड का कहां ज्यादा रहेगा? एट बी। बी पे क्या हो गया, area has become less. At B area has become less, तो वेलोसिटी को तो बढ़ना ही पड़ेगा, नहीं तो वॉल्यूम फ्लो रेट सेम कैसा मेंटेन होगा? इधर वन लीटर पर सेकेंड आ रहा है तो इधर से भी वन लीटर पर सेकेंड ही जाना पड़ेगा। तो area decreases, equation of continuity, area decreases, velocity increases. Velocity यहाँ पर मोर है, वेलोसिटी मोर है मतलब प्रेशर लेस है, तो यहाँ पे लिक्विड इधर तक ही राइज होता है, यहाँ का लिक्विड इधर तक ही राइज होता है और यहाँ का लिक्विड थोड़ा ज्यादा इधर तक राइज होता है, ठीक है। तो इन दोनों में डिफरेंस कितने का है, एच।
इधर प्रेशर कम रहेगा ना, velocity more pressure less, velocity less pressure more, तो प्रेशर मोर मतलब हाइट भी ज्यादा रहेगा। तो इधर का लिक्विड और इधर का लिक्विड का हाइट, मतलब यहाँ का प्रेशर, यहाँ का हाइट क्या बताता है, इधर का प्रेशर, यहाँ का हाइट क्या बताता है, इधर का प्रेशर। तो यहाँ का हाइट और यहाँ का हाइट, इनके बीच में इतना डिफरेंस है, इतना हाइट का डिफरेंस है, ठीक है, ओके। तो देखो क्या करना है, तो ए पॉइंट और बी पॉइंट के लिए बर्नौली अप्लाई करने का, तो क्या करने का, point A and point B इनके लिए बर्नौली अप्लाई करने का। तो ए पॉइंट के लिए क्या, pressure at point A plus rho g H plus half rho velocity at point A square is equal to pressure at point B plus rho g H plus half rho into velocity at point B square. अभी रो जी एच ए पॉइंट का हाइट और बी पॉइंट का हाइट, इधर ए और बी के लिए चल रहा है, ए और बी के लिए क्या चल रहा है, अपना इक्वेशन का एप्लीकेशन चल रहा है। तो ए का हाइट एंड बी का हाइट सेम है, तो ये वाला पार्ट दोनों साइड में सेम है, कैंसिल हो जाएगा। ए और बी के लिए अप्लाई कर रहे हैं बर्नौली, तो height of A and height of B is same, तो ये वाला पार्ट कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, ओके। तो ए का प्रेशर बड़ा है तो बी इधर लेता हूं मैं, pressure A minus pressure B is equal to half rho VB का square minus V A square, VB square minus वो उधर जाता है माइनस होता है, ठीक है, ओके। अभी प्रेशर ए और प्रेशर बी, ए पे जितना प्रेशर है वो ये हाइट रिप्रेजेंट करता है, बी पे जितना प्रेशर है इधर का हाइट रिप्रेजेंट करता है। तो दोनों में हाइट डिफरेंस एच है, तो दोनों में प्रेशर डिफरेंस कितना रहेगा, प्रेशर डिफरेंस ही निकालना है ना, तो रो जी इंटू ये वाला हाइट है, ये वाला हाइट, ये अलग था एच, ये एच अलग है, एच, समझ रहा है, समझ रहा है क्या? ए पे जितना प्रेशर है वो इधर हाइट में दिखता है, बी पे जितना प्रेशर है वो इधर हाइट में दिखता है, तो दोनों का प्रेशर डिफरेंस चाहिए, तो हाइट डिफरेंस पता है, तो उससे प्रेशर डिफरेंस कैसे निकालने का, ऐसा रो जी एच, तो इज इक्वल टू, थोड़ा इधर लेता हूं अभी इसको, नहीं तो चलो इधर ही करते हैं, हाफ का हाफ, रो का रो, ठीक है, ओके। तो वेलोसिटी इनटू एरिया ये रहता है volume flow rate. Velocity into area ये रहता है वॉल्यूम फ्लो रेट। तो वेलोसिटी है तो वॉल्यूम फ्लो रेट में कैसा लिखूँगा मैं? Volume flow rate divided by area is equal to velocity. Velocity को क्या लिखेंगे? Volume flow rate divided by area. तो एरिया किधर का? बी का एरिया। ये स्क्वायर है तो इसका भी स्क्वायर, इसका भी स्क्वायर हो जाएगा। समझ रहे हैं इधर क्या किया? वेलोसिटी को वॉल्यूम के टर्म्स में मैं पुट कर रहा हूँ। वेलोसिटी को वैल्यू वॉल्यूम के टर्म्स में लिख रहा हूँ मैं। तो velocity is what? Volume upon area. तो वॉल्यूम अपॉन एरिया का स्क्वायर, स्क्वायर इसलिए square, minus volume flow rate upon area का स्क्वायर। ए के लिए ए का एरिया, बी के लिए बी का एरिया, लेकिन वॉल्यूम फ्लो रेट दोनों जगह पे क्या रहता है? Same. Volume flow rate at B and at A, volume flow rate क्या रहता है? सेम। जितना वॉल्यूम इधर से जाता है उतना ही उधर जाएगा। इधर 10 लीटर गया एक सेकंड में तो इधर से भी 10 लीटर ही जाना पड़ेगा एक सेकंड में, यहाँ पे स्टोरेज तो नहीं हो रहा। तो वॉल्यूम फ्लो रेट दोनों जगह पे क्या है? सेम है। तो वॉल्यूम इधर का और उधर का कॉमन निकालने का, ये रो इधर का रो कैंसिल हो गया, तो टू जी एच, ये टू इधर, two G H is equal to volume square, volume square common निकाल दिया, इधर का वॉल्यूम का स्क्वायर इधर का वॉल्यूम का स्क्वायर कॉमन निकाल दिया, तो अंदर क्या बचता है? One upon area of B square minus one upon area of A square. Volume volume यहाँ से कॉमन निकाला तो one upon area of B square minus one upon area of A square. तो ये इधर लेके जाने का, ये एरिया पता रहता है बी का, ए का एरिया पता रहता है, ये एच हाइट डिफरेंस इधर देखने का कितना है, हाइट डिफरेंस इधर देखने का, जी ग्रेविटी पता रहता है। तो ये इधर आने के बाद डिवाइड करने का, तो जो मिलता है वो क्या मिलता है? Volume flow rate of liquid. यहाँ पे जो भी मिलता है वो क्या मिलता है? Volume flow rate of liquid. तो वॉल्यूम फ्लो रेट कैसा निकालने का? ऐसा निकालने का इस फॉर्मूले से। किसके लिए फॉर्मूला अप्लाई होता है? वेंचुरीमीटर के लिए। तो वेंचुरीमीटर का बी का एरिया और ए का एरिया देते हैं, वेंचुरीमीटर का ए का और बी का एरिया मिलता है। ठीक है, चलो फटाफट लिखो अभी, चलो लिखो फटाफट क्या क्या है।
थोड़ा सिंप्लीफाई किया है उसको, नीचे लिखा है। चलो न्यूमेरिकल्स करने का थोड़े। आज के लिए भी कुछ होमवर्क नहीं है। चलो रिपीट एक बार ज्वाइन करो।